सपना एक देखोगे तो मुश्किलें हजार आएंगी, सपना एक देखोगे तो मुश्किलें हजार आएंगी, लेकिन वो मंजर भी बहुत खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। इसी तरीके से पढ़ते रहिए, बिल्कुल भी डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। और आज आप लोगों के लिए एक बहुत शानदार वीडियो लेकर आया हूं, चार ऐसी स्ट्रेटेजी बताऊंगा, अगर आपने ये फॉलो कर ली तो श्योर शॉट पास हो जाएंगे सर। बिल्कुल देखते रहिएगा वीडियो, सिर्फ पांच मिनट की वीडियो है, पांच मिनट लगाइएगा, मैं आपको बता रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है और आप डेफिनेटली इन स्ट्रेटेजी को फॉलो करके आप पास हो सकते हैं। पहली स्ट्रेटेजी बेटा मैं जो बताने जा रहा हूं, पिछले पंद्रह साल का एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूं आपके साथ। सबसे पहली strategy sir, how to get pass, June attempt कैसे पास करना है। सबसे पहली जो दिक्कत बच्चा करता है, हंड्रेड जो कभी बच्चा करने की कोशिश नहीं, हंड्रेड परसेंट बेटा पेपर अटेम्प्ट करना है, हंड्रेड परसेंट बेटा पेपर अटेम्प्ट करना है, इस चीज को याद रखिएगा। अगर मान लो आपको कोई क्वेश्चन नहीं भी आता तो छोड़ के नहीं आना मेरे भाई, हाथ जुड़वा लो मेरे से, छोड़ के नहीं आना पेपर। मेरी बात समझ में आ रही है? मान लो अभी तुमने इतना पढ़ा है, मान लो कोई क्वेश्चन तुम्हें केस स्टडी आ गई, केस स्टडी तुम्हें समझ में नहीं आ रही, तो तुम्हें वो छोड़ना नहीं है। उस क्वेश्चन में देखो तुम्हें क्या समझ में आ रहा है, जो समझ में आ रहा है उसके ऊपर कुछ ना कुछ लिख दो, उससे कुछ ना कुछ लिख दो, देखना एक दो नंबर कुछ मिल ही जाएंगे उसके अंदर। मान लो मैं ऐसे कोई कोई एग्जाम्पल देता हूं, मान लो मान लो एक टैक्स का पेपर है, मान लो या फिर कोई कंपनी लॉ का पेपर है मान लो, या CORPORate RESTRUCTURING का पेपर है मान लो। अब कंपनी लॉ के अंदर मान लो एक क्वेश्चन आ गया और उस, उस क्वेश्चन वो केस स्टडी आ गई, अब वो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा है, मतलब एक क्वेश्चन आ गया, वो क्वेश्चन आपको बेटा समझ में नहीं आ रहा है, और लेकिन उस क्वेश्चन में कहीं एडिशनल डायरेक्टर लिखा है, लेकिन केस स्टडी आपके समझ में नहीं आ रही, केस स्टडी आपके ऊपर से जा रही है, लेकिन वहां पे एक, एक, एक टॉपिक लिखा हुआ है उस लाइन के अंदर, मतलब पांच पेज की पांच लाइनों की एक केस है, उसके अंदर कोई कुछ आपके समझ में नहीं आ रहा, बस उसमें एडिशनल डायरेक्टर लिखा हुआ है। तो सर छोड़ने की क्या जरूरत है, एडिशनल डायरेक्टर से रिलेटेड जो पढ़ा हुआ है वो पूरा लिख कर आओ। मेरी बात समझ में आ रही है सर? पेपर हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करोगे, it is a key to success sir. Paper hundred percent जिसका अटेम्प्ट हुआ है वो हमेशा पास हुआ है, ये याद रखना आप लोग। <coughs> मेरी बात समझ में आ रही है आपको? Are you getting this? लेकिन ऐसे क्वेश्चन है ना लास्ट में अटेम्प्ट करने हैं, ऐसे क्वेश्चन ऐसे नहीं कि ये ये वाले क्वेश्चन सबसे पहले अटेम्प्ट कर दिए वो गलत हो जाएगा। पहले तीन चार, मैं कह रहा हूं पहले तीन चार क्वेश्चन तो इतने शानदार होने चाहिए, एग्जामिनर सोचने में मजबूर हो जाए, भाई इससे तो होशियार बच्चा हिंदुस्तान में पैदा ही नहीं हुआ है। मतलब ऐसे पहले तीन चार आंसर आपको लिखने बिल्कुल शानदार। और मुझे लगता है बच्चा कैसा भी हो सर, सौ नंबर के पेपर में दो तीन आंसर तो उसे ऐसे आते ही होंगे जो शानदार लिख सकते हैं। इतना शानदार लिख दो, इतना शानदार लिख दो, पहले तीन चार आंसर वो बंदा हैरान हो जाए, भाई साहब इसी का रैंक आने वाला है। और सब जब लास्ट में वो है ना साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है, जब बच्चे जब जब टीचर ये बिलीव कर लेता है, एग्जामिनर ये बिलीव कर लेता है कि बच्चा होशियार है, तो लास्ट में जब आप वो जो आपको नहीं भी आता उसके ऊपर भी जब तुम थोड़ा बहुत लिखते हो तो एग्जामिनर उसके अंदर भी मार्क्स दे सकता है और देता है। मैं बता रहा हूं sir, it's a top secret, समझिए इस बात को। पेपर कभी खाली नहीं छोड़ना सर, याद रखिएगा। That is a first very very important trick, ये बिल्कुल याद रखिएगा। पेपर बेटा खाली बिल्कुल आपको हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करना है किसी भी कीमत पे अगर पास होना चाहते हो। दूसरी ट्रिक जल्दी जल्दी बता रहा हूं बेटा, अट्ठाईस तारीख के बाद, अट्ठाईस मई के बाद सारे बच्चे सुन लो, यूट्यूब कर देंगे क्लोज, यूट्यूब पे वीडियो देखना कर दें बंद, सिर्फ और सिर्फ किसके ऊपर ध्यान दें, सेल्फ स्टडी।
<coughs> बात समझ में आ गई है? कोई आप, हाँ हाँ, अगर कोई मोटिवेशनल वीडियो देखना चाहते हो तो देख सकते हो, लेकिन कोई क्लासेस और रिवीजन सब बंद कर देना सर। बस लास्ट के दो चार दिन होते हैं सेल्फ स्टडी के लिए, अपना फोकस करो सर। वीडियो बहुत देख ली जो देखनी थी। आर यू गेटिंग? जब आप वीडियो देखोगे ना तो टीचर कुछ ना कुछ नया बता देगा तो सेल्फ डाउट में आ जाओगे। आर यू गेटिंग दिस? और सर इस टाइम सबसे ज्यादा फोकस सेल्फ स्टडी पे करना है। अट्ठाईस मई के बाद यूट्यूब बंद कर देना, बिल्कुल नहीं देखना है। आर यू गेटिंग? और वन डे बिफोर एग्जाम जो रिवीजन क्लासेस आती है वो तो बिल्कुल नहीं देखनी है। मेरी बात समझ में आ रही है? सेल्फ स्टडी पे फोकस करिए, सेल्फ स्टडी पे फोकस करो, मैं बता रहा हूं तुम लोगों को। मेरी बात समझ में आ रही है? नाउ एक चीज और होती है, बच्चा आज की डेट में, तीसरी स्ट्रेटेजी सुनिए, बच्चा जब आज की डेट में पढ़ता है तो है ना कुछ कुछ जैसे टॉपिक पढ़ रहा है तो उसे है ना कई कई जगह उसे समझ में नहीं आता इसकी इसका मतलब क्या है। तो लिखिएगा लास्ट टाइम पे don't try to find out the logic, don't try to find out the logic. ध्यान से समझिए मेरी बात। लास्ट टाइम पे अगर आप कुछ पढ़ रहे हो और वो वो टॉपिक आपको समझ में नहीं आ रहा है, मतलब कुछ चीज आप पढ़ रहे हो, कोई कॉन्सेप्ट है <coughs> जो आपको जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो सर उसका लॉजिक ढूंढने की कोशिश मत करो, don't waste your time. Last के जो कुछ दिन होते हैं ना, चार पांच दिन बच जाते हैं, तो उसके अंदर लॉजिक वॉजिक नहीं ढूंढते। बस आपको अपने आप को ये कहना है इसका लॉजिक बाद में ढूंढ लेंगे, अभी बहुत टाइम पड़ा है जिंदगी के अंदर, लेकिन अभी एग्जाम के लिए टाइम नहीं है। तो जिस चीज का लॉजिक आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है उसे छोड़ देना सर, या फिर उसे क्रैम कर लेना। आर यू गेटिंग? अभी उन चीजों, अबे तुमने हजारों चीजें लॉजिकली पढ़ी हैं, ठीक है, कोई अगर एक आधी चीज अगर रह भी गई है, उसका लॉजिक समझ में नहीं आ रहा है, तो अपने दोस्तों से फोन पे बात करके टाइम खराब करने की जरूरत नहीं है। वो छोटी सी बात को, छोटी सी बात है, पता नहीं आएगा भी या नहीं आएगा, उसको छोड़ दो। और अगर लॉजिक लॉजिक नहीं आ रहा है तो उसे याद करो, खत्म करो, आगे करो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, रुकना नहीं है। ब्रेक लगा दिया तो जिंदगी में ब्रेक लग जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? सर रुकना नहीं है, don't try to find out the logic. Sir exam में कोई लॉजिक नहीं पूछता, लॉजिक आपकी जिंदगी के लिए होता है। मैं तो हमेशा बोलता हूं लॉजिक के साथ पढ़ना चाहिए, लेकिन लास्ट टाइम पे हजारों चीजें लॉजिकल पढ़ी है, अगर एक दो चीज छोड़ भी दोगे तो कौन सी आफत आ गई, उसे क्रैम कर लो। लेकिन अगर अभी यहां पे आपने पंद्रह मिनट भी बेफालतू में टाइम खराब कर दिया लॉजिक ढूंढने में, तो सब खराब हो जाएगा। मेरी बात को समझिए। Are you getting? And the last four, four, uh, the fourth very very important strategy, last exam का जो क्वेश्चन आया था, लास्ट एग्जाम जो पेपर आया था उसे देखो। अब ध्यान से सुनना, मैं कुछ अलग बात बता रहा हूं <coughs> मैं कुछ अलग बात बता रहा हूं, मेरी बात को समझो। पिछला एग्जाम जो आया था वो पेपर देख लो, क्या उसके अंदर बड़े सारे क्वेश्चन आए होंगे? मेरी बात को समझो, क्या बड़े सारे क्वेश्चन आए होंगे? मान लो मैं एक एग्जांपल लेता हूं <coughs> मान लो मैं एक एग्जांपल लेता हूं, मान लो CORPORATE RESTRUCTURING का या कंपनी लॉ का पेपर आया। आप पिछला कंपनी लॉ का पेपर देखो और आप देखो कंपनी लॉ के पेपर में या सीआर के पेपर में आप ये देखो पिछले टाइम में कौन किन टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन है, उन सारे टॉपिक को पढ़ो और उन सारे टॉपिक को पढ़कर उसे छोड़ दो। इसका कारण यह है क्योंकि जो पिछले एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं, इट इज वेरी हार्ड कि वो इस एग्जाम में क्वेश्चन आए। रिपीटेशन बहुत कम होती है। हाँ, ये मैंने देखा है कई बार एक दो क्वेश्चन सेम रिपीट भी हो जाते हैं एग्जाम में। पिछले एग्जाम में जो आया है वो सेम टू सेम एक दो क्वेश्चन रिपीट हो भी जाते हैं, लेकिन रेयर चांस है। हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूं बिल्कुल छोड़ दो, एक बार उसे पढ़ लो, आपको अंडरस्टैंडिंग आ गई, हाँ ये सारे क्वेश्चन हमें आते हैं। लेकिन जब एग्जाम का लास्ट डे है, एग्जाम का जो लास्ट डे है उस दिन रिवीजन करने के लिए कम टाइम होगा, तो जो लास्ट एग्जाम में क्वेश्चन आए हैं ना उसे बिल्कुल रिवाइज मत करना। हाँ, तुम्हें आते हैं, तुमने पहले पढ़ के रख दिए, मैं ये नहीं कह रहा बिल्कुल छोड़ के जाना है, क्योंकि उसके अंदर से हार्डली एक दो क्वेश्चन आने के चांसेस हो सकते हैं, कभी कभी आ भी जाते हैं। लेकिन आप मुझे खुद बताओ, जो पिछले टाइम में पेपर आया है वो पूरा का पूरा रिपीट तो होएगा ही नहीं कभी। तो सर ऐसे क्वेश्चन के ऊपर लास्ट दिन रिवीजन करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। और गेटिंग, कई लोग कहते हैं लास्ट लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन पढ़ो, लास्ट एग्जाम का क्वेश्चन पढ़ो। मैं कह रहा हूं लास्ट दो एग्जाम के क्वेश्चन छोड़ के पीछे वाले पढ़ो। लास्ट दो एग्जाम में जो आए हैं उसके अंदर आने के चांसेस कम है। मेरी बात समझ में आ रही है? और अगर आपको ये समझ में आ जाए इतने, और पता है एक क्वेश्चन सौ नंबर का होता है, तो बड़े सारे क्वेश्चन अगर आप लास्ट टाइम रिवीजन नहीं कर रहे हो तो कैन we से बर्डन रिड्यूस हो जाएगा, नहीं हो जाएगा? हो जाएगा सर। मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? ये सर बड़ी सॉलिड स्ट्रेटजीज हैं, अगर आप ये फॉलो कर लेंगे तो मैं आपको बता दूं, अगर ये स्ट्रेटेजी बेटा आप फॉलो कर लेंगे तो डेफिनेटली June-23 के एग्जाम में चार चांद लग जाएंगे दोस्तों। मेरी बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों प्लीज इसको फॉलो कीजिए। किसी चीज की जरूरत हो, कोई चीज आपको चाहिए, कोई रिवीजन के लिए कुछ चाहिए, कुछ गाइडेंस आपको चाहिए, कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइएगा। ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बिकॉज सर आपके पास आपके लास्ट टाइम में, इस एग्जाम के टाइम में रोज आता रहूंगा आपको मोटिवेट करने के लिए, कुछ ना कुछ गाइड करने के लिए, क्योंकि इस टाइम आपको इन सारी चीजों की बहुत जरूरत है। और मैं आपको बता दूं, मैं आपके पास पांच मिनट से फालतू लूंगा भी नहीं, because the time is very precious. Sir like video को जरूर कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। थैंक यू सो मच, आज के लिए इतना ही। गॉड ब्लेस यू ऑल।